हाय एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट साइंस का lecture video लेकर आ गया हूं दोस्तों, जिसमें हम पढ़ने वाले हैं हमारे 10th स्टैंडर्ड के लिए साइंस सब्जेक्ट का जो पार्ट 1 होता है, यानी साइंस 1 का हमारा जो चैप्टर नंबर 9 चल रहा था दोस्तों, जिसका नाम है कार्बन कंपाउंड्स। आज हम इस पर्टिकुलर चैप्टर का लेक्चर नंबर 9 आपके लिए लेकर आ गए हैं, जो कि अगेन एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट lecture video होने वाला है। एंड साथ ही में आपको बता दूं दोस्तों कि ये जो लेक्चर नंबर 9 है हमारा इस चैप्टर का आखिरी लेक्चर होगा, यानी कि फाइनली हमारा ये जो चैप्टर है जिसका नाम है कार्बन कंपाउंड्स, ये हो जाएगा टोटली 100% कंप्लीट। ठीक है, तो मैक्रोमोलिक्यूल्स एंड पॉलीमर्स ये हमारा आज का पहला टॉपिक है। इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे कि क्या होता है मैक्रोमोलिक्यूल्स एंड पॉलीमर्स क्या होता है, ये बेसिकली हम लोग पढ़ेंगे। ठीक है, तो the number of constituent atoms is very large for the molecules with high molecular mass, यानी कि ये जो नंबर ऑफ कॉन्स्टिट्यूएंट एटम रहेंगे इसके अंदर, जितने भी नंबर ऑफ कॉन्स्टिट्यूएंट एटम है ये क्या रहेंगे, बहुत ही बड़े रहेंगे, वेरी लार्ज रहेंगे जो भी मॉलिक्यूल्स इसके अंदर प्रेजेंट रहेंगे। एंड साथ ही में स-, अ, इनका जो मॉलिक्यूलर मास रहेगा, जितने भी कंस्टिट्यूएंट एटम्स इसके अंदर प्रेजेंट है, मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट है, इसका जो मॉलिक्यूलर मास होगा यानी एटॉमिक मास जो होगा वो ज़्यादा होगा। ठीक है ना, और जो बड़े-बड़े जायंट कार्बन मॉलिक्यूल्स होते हैं ना, ये इसी से फॉर्म होते हैं। एंड बहुत सारे hundreds of thousands of atoms जब भी इकट्ठा होते हैं एक साथ तो बहुत ही बड़ा सा मॉलिक्यूल तैयार होगा। एंड वही बहुत बड़ा सा मॉलिक्यूल को ही हम लोग क्या बोलते हैं, मैक्रो मॉलिक्यूल्स बोलते हैं। नाम से ही पता चल जाता है दोस्तों, मैक्रो मतलब बहुत बड़ा होता है, यानी कि बहुत सारे thousands of hundreds of thousands of atoms जब इकट्ठा हो जाते हैं तब वो मॉलिक्यूल जो बनता है उसको बोलते हैं मैक्रोमोलिक्यूल्स। तो जनरली मैक्रोमोलिक्यूल्स दो टाइप के होते हैं। Macromolecules is of two types, that is first one is natural macromolecules, यानी कि ऐसे मैक्रोमोलिक्यूल्स जो नेचर द्वारा बनाया गया है, नेचुरल चीज़ें से बनता है, और दूसरा है मैनमेड, यानी हम खुद बनाते हैं उसको अपने फायदों के लिए, तो that is the manmade macromolecules. तो दोनों ही बारी बारी से हम डिस्कस करेंगे क्या होता है नेचुरल मैक्रोमोलिक्यूल्स एंड दूसरा जो चीज़ है मैनमेड मैक्रोमोलिक्यूल्स एग्जैक्टली क्या होता है, ये हम डिस्कस करेंगे। तो नेचुरल मैक्रोमोलिक्यूल्स की अगर हम बात करें तो ये जो नेचुरल मैक्रोमोलिक्यूल्स होते हैं ये इसमें कौन-कौन से टाइप के, अ, कंस्टिट्यूएंट्स आते हैं, जैसे कि पॉलीसेकेराइड। क्या होता है polysaccharide? It is type of a carbohydrates, ठीक है ना, कार्बोहाइड्रेट्स हो गया, प्रोटीन्स हो गए, फैट्स हो गए, फिर न्यूक्लिक एसिड होता है जैसे कि आपका डीएनए आरएनए जो होता है वो सब इसी के अंदर प्रेजेंट होता है, न्यूक्लिक एसिड के अंदर। तो ये जितने भी मैंने यहाँ पे कंस्टिट्यूएंट्स या फिर मॉलिक्यूल्स की बात करी, चाहे वो पॉलीसेकेराइड्स हो जो कि कार्बोहाइड्रेट्स का एक पार्ट है, प्रोटीन हो, फैट्स हो, न्यूक्लिक एसिड हो, ये सभी जो है it is called as a natural macromolecules. और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं हमारे लिविंग ऑर्गेनिजम्स के लिए, चाहे कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म हो, प्लांट्स हो, ह्यूमन बींग्स हो, एनिमल्स हो, हर एक के अंदर ये सभी चीज़ प्रेजेंट होते हैं। चाहे वो कार्बोहाइड्रेट्स की बात कर ले, ग्लूकोज की बात कर ले, पॉलीसेकेराइड्स की बात करें, प्रोटीन्स तो प्रेजेंट होता है, न्यूक्लिक एसिड, डीएनए, आरएनए हर एक लिविंग ऑर्गेनिज्म के अंदर प्रेजेंट रहता है। तो आप समझ सकते हो ये क्या है, ऐसे मैक्रोमोलिक्यूल्स है जो नेचर से प्रेजेंट है, यानी कि किसी ने इसको बनाया नहीं है, ये अपने आप प्रेजेंट है किसी भी ऑर्गेनिज्म के अंदर। That's why it is called as a natural organism, sorry natural macromolecules, ठीक है। और यही जो नेचुरल मैक्रोमोलिक्यूल्स होते हैं, इन्हीं से हमें क्या मिलता है, फूड मिलता है, we get food, clothing, shelter, यानी कि जो भी चीज़ हमें ज़रूरतमंद की चीज़ होती है, और जो हम लोग बोलते हैं ना there are 3 basic need of life, हमें तीन चीज़ की, चीज़ों की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, इसके बिना शायद हम जिंदा भी नहीं रह सकते, जो कि है फूड, दूसरा है क्लोथिंग, कपड़े पहनना उतना ही ज़रूरी है, क्योंकि अगर जैसे कि आप बोलोगे कि सर आप कपड़े को हम लोग क्यों कंसिडर करते हैं, यानी कि आपने बोला कि ज़िंदा रहने के लिए तीन चीज़ चाहिए। देखो दोस्तों, अगर कपड़े नहीं रहेंगे, जैसे कि क्लाइमेटिक कंडीशन चेंज होता है, बहुत ज़्यादा गर्मी है, ठीक है, हम उसके हिसाब से कपड़े पहनते हैं, बहुत ज़्यादा ठंडी है तो हम उसके हिसाब से पहनते हैं, ताकि हम क्लाइमेट के हिसाब से एडजस्ट कर सकें। और शेल्टर इसीलिए चाहिए कि हम अगर ऐसे ही खुले मैदान में घूमते रहेंगे तो कोई भी हमें शिकार कर सकता है, या फिर बड़े जानवर कर सकते हैं, या फिर कुछ भी प्रॉब्लम हो सकता है, नेचुरल एक्टिविटीज़ से हम बच नहीं पाएंगे। तो इसीलिए ये तीनों चीज़ हमारे बेसिक नीड ऑफ लाइफ है, ये तीन नहीं रहेंगे तो हम जिंदा शायद ना रह पाए। तो ये तीनों भी जो चीज़ें हैं हमें किससे मिलते हैं, हमारे नेचुरल मैक्रोमोलिक्यूल से मिलते हैं, चाहे वो पॉलीसेकेराइड्स हो जैसे कि स्टार्च और सेलुलोज, ये सभी प्लांट्स में प्रेजेंट होते हैं। वही अगर प्रोटीन्स की बात करें तो प्रोटीन्स एक बहुत बड़ा और बहुत ही ज़रूरी पार्ट होता है हमारे ह्यूमन बॉडीज़ का या फिर एनिमल बॉडीज़ का। और ये जो होता है बिल्डिंग ब्लॉक होता है, या फिर हमारा शरीर जो बनता है, ठीक है ना, हमारे मसल्स जो बनते हैं, हमारे ऑर्गन्स जो तैयार होते हैं, तो बिल्डिंग ब्लॉक्स एक तरीके से ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के लिए सबसे ज़्यादा चीज़ की जो ज़रूरत है दोस्तों वो है प्रोटीन। तो प्रोटीन के बिना तो कुछ हो ही नहीं सकता, तो it is very essential and very important thing, ठीक है। साथ ही में न्यूक्लिक एसिड जो है it controls the heredity at the molecular level, ठीक है ना, जो आ, हम लोग का मॉलिक्यूलर लेवल होता है, जैसे कि अगर हम बात करें हमारे पेरेंट्स से लेके हमारे अंदर कुछ कैरेक्टर्स आते हैं, ठीक है ना, जैसे आपने देखा होगा कि जो डीएनए होता है, जो जीन्स होता है, वो हमारे पेरेंट्स से हमारे अंदर आते हैं, हमारे से फिर हमारे जो बच्चे होंगे उनके अंदर आएंगे, और ये generation by generation pass on होते रहता है। तो वो जो जेनेटिक इन्फॉर्मेशन होता है वो डीएनए के माध्यम से, आरएनए के माध्यम से पहुंचता है, उसी में न्यूक्लिक एसिड प्रेजेंट रहता है, मतलब it is nothing but the nucleic acid ना, डीऑक्सी राइबो न्यूक्लिक एसिड डीएनए हो गया, या फिर राइबोज न्यूक्लिक एसिड आरएनए हो गया। तो ये क्या है, न्यूक्लिक एसिड एक पार्ट होता है, इसीलिए इसको हम लोग नेचुरल मैक्रोमोलिक्यूल्स बोलते हैं। और एक और ऐसा नेचुरल मैक्रोमोलिक्यूल्स है जिसको नॉर्मल तौर पर कंसिडर नहीं किया जाता है, लेकिन फिर भी ये आता है हमारे नेचुरल कैटेगरी के अंदर, क्योंकि उस चीज़ का नाम है रबर। और आपको पता ही होगा कि रबर जो होता है दोस्तों ये नेचर से मिलता है, ठीक है ना, हम इसको बनाते तो है, ऐसा है सिंथेटिक रबर भी बनते हैं, लेकिन जो मेनली रबर जो प्रोड्यूस होता है वो नॉर्मली प्लांट्स के थ्रू प्रोड्यूस होता है, आपको पता होगा, ठीक है। तो it is also a type of natural macromolecules, natural macromolecules के कैटेगरी में ही आता है। तो ये था हमारा जितने भी टाइप के नेचुरल मैक्रोमोलिक्यूल्स थे जो हमने पढ़ना था। उम्मीद करता हूँ कि ये चीज़ आपको क्लियर हो गया होगा। चलते हैं अगले टॉपिक की तरफ, जो कि हमारा मैन मेड मैक्रोमोलिक्यूल्स, यानी देखते हैं कि कौन कौन से तरीके के, कौन कौन से टाइप के मैक्रो मैन मेड मैक्रोमोलिक्यूल्स है। तो मैन मेड मैक्रोमोलिक्यूल्स ऐसे मैक्रोमोलिक्यूल्स होते हैं जो हमारे डे टू डे लाइफ में यूज़ होते हैं। हमेशा हम लोग जो भी ज़िंदगी में जो काम करते हैं, जो भी यूजफुल चीज़ें हमारे डे टू डे लाइफ में होती है, उसमें हम लोग यूज़ करते हैं। और ये पहली बार जो बनाया गया था, it is prepared in the laboratory, ठीक है ना, जो लैब होते हैं हमारे, ठीक है ना, एक्सपेरिमेंट जहाँ पे करते हैं वहाँ पे ये चीज़ को बनाया गया था। एंड साइंटिस्ट जो लोग थे वो लोग लाइक बहुत सारे ऐसी चीज़ों की खोज कर रहे थे जो नेचुरल चीज़ों के रिप्लेसमेंट में हम लोग ले सके, जैसे कि सिल्क के जगह पे हम लोग क्या यूज़ कर सकते हैं, या फिर ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं कॉटन की जगह पे रिप्लेसमेंट। तो ऐसे बहुत सारी चीज़ें मैक्रोमोलिक्यूल्स का इन्वेंशन उन्होंने किया है जिसके थ्रू ये बन पाया। जैसे कि एग्जाम्पल यहाँ पे सामने है, सिंथेटिक रबड़ हो गया, प्लास्टिक्स हो गए, ठीक है ना, ये सभी क्या है, बहुत ही एसेंशियल और बहुत ही काम के हमारे लिए मैक्रोमोलिक्यूल्स है, क्योंकि इससे हम लोग बहुत सारे आर्टिकल्स बना सकते हैं, शीट्स बना सकते हैं, पाइप्स बना सकते हैं, सरफेस कोटिंग्स बना सकते हैं। तो ये सभी चीज़ सब एग्जाम्पल्स है किसके, हमारे मैन मेड मैक्रोमोलिक्यूल्स के। और इसके अलावा भी आप देखोगे, आप सोचोगे तो ऐसे बहुत सारे मैन मेड मैक्रोमोलिक्यूल्स है जो हम डे टू डे लाइफ में यूज़ करते हैं। और अगर ये चीज़ नहीं रहेगा तो हमें अपनी लाइफ जीने में थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है, क्योंकि ये सब चीज़ हमारी ज़रूरतमंद चीज़ों को पूरी करता है, ठीक है। इसीलिए ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और इसीलिए साइंटिस्ट लोग ने ये मैनमेड मैक्रोमोलिक्यूल्स को बनाया था। तो स्ट्रक्चर ऑफ, अ, जो नेचुरल मैनमेड मैक्रोमोलिक्यूल्स की बात करें, it is form by joining the several small units in a regular manner. तो बहुत सारे छोटे-छोटे यूनिट्स जो होते हैं, ठीक है ना, उसको जोड़ जोड़ के जोड़ जोड़ के, क्योंकि नाम में क्या है, मै-, मै-, मैक्रोमोलिक्यूल्स है, ठीक है ना, यानी कि बहुत बड़ा मैक्रोमोलिक्यूल्स, बहुत सारे, अ, atoms, uh, thousands of hundreds of atoms जब इकट्ठा होंगे तब बनेगा, ठीक है। यानी कि छोटे-छोटे हिस्से, सेवरल स्मॉल यूनिट जब इकट्ठे हो जाएंगे, छोटे छोटे छोटे, और ये रेगुलर मैनर में, रेगुलर पैटर्न में अरेंज होंगे, तब जाके वो बनेगा मैक्रोमोलिक्यूल्स, वो भी नेचुरली या फिर मैनमेड, ठीक है। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूँ कि ये चीज़ आपको समझ में आ गया होगा। ओके, ये हो गया। नेक्स्ट अगर हम बात करें दोस्तों, चलते हैं हम लोग अगले टॉपिक की तरफ जिसका नाम है पॉलीमर्स, ठीक है। तो ये दोनों तो समझ में आ गया होगा, macromolecules natural and both man made, ठीक है। अब चलते हैं पॉलीमर्स की तरफ। तो पॉलीमर्स क्या होता है, ये भी एक टाइप का मैक्रोमोलिक्यूल है। पॉलीमर जो होता है it is also a type of a macromolecules जो कि बनता है, it is form by the regular repetition of a small unit. जैसे कि आपने अभी इसके पहले पढ़ा, मैंने आपको बताया कि छोटे छोटे यूनिट जब इकट्ठा हो जाते हैं और एक बड़ा चेन बना लेते हैं, एक बड़ा स्ट्रक्चर तैयार कर लेते हैं, उसी को मैन मेड मॉलिक्यूल्स बोलते हैं, सॉरी मैक्रोमोलिक्यूल्स बोलते हैं। तो सेम इसी प्रकार यहाँ पे भी मैक्रोमोलिक्यूल क्या बोला इन्होंने कि रेगुलर पैटर्न में रिपीटेशन हो रहा है स्मॉल स्मॉल यूनिट का, उसी को बोलते हैं पॉलीमर्स। लेकिन इस पॉलीमर में क्या होता है कि जो चीज रिपीट हो रहा है, जो स्मॉल यूनिट जो बार बार रिपीट हो रहा है ना, वो क्या है, वो एक मोनोमर है। यानी कि जो छोटे छोटे यूनिट्स की हम बात कर रहे हैं उसको हम लोग बोलते हैं मोनोमर। वैसे ही मोनोमर जब इकट्ठा हो जाएंगे, एक मोनोमर दूसरे मोनोमर तीसरा मोनोमर, ऐसा जुड़ते जाएंगे आपस में और एक बहुत ही बड़ा लार्ज चेन जो है तैयार हो जाएगा। तो ये टाइप को, ये जो प्रोडक्ट तैयार होगा उसी को बोलते हैं पॉलीमर्स। एंड ये जो रिएक्शन हो रहा है, ये जो रिएक्शन हो रहा है जिसके वजह से हम बोल सकते हैं कि मोनोमर मॉलिक्यूल्स धीरे धीरे इकट्ठा होकर बड़े हो जा रहे हैं और वो कन्वर्ट हो जा रहे हैं एक पॉलीमर के अंदर, तो वो रिएक्शन को कहा जाता है दोस्तों polymerization reaction. And it is one of the most important topic which is asked in your exam. बहुत बार पूछा गया ये क्वेश्चन, डिफाइन पॉलीमराइजेशन या फिर एक्सप्लेन पॉलीमराइजेशन। तो आप बोल सकते हो कि, अ, जो पॉलीमर्स होते हैं वो जो तैयार होते हैं मोनोमर से जब इकट्ठा होके, तो वो रिएक्शन को पॉलीमराइजेशन रिएक्शन कहा जाता है। जैसे कि यहाँ पे एक रिएक्शंस मैंने यहाँ पे डाल के रखा हुआ है। ओके, तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि जो, अ, यहाँ पे एग्जांपल्स जो मैं बताने की कोशिश कर रहा हूँ, सेम पॉलीमराइजेशन रिएक्शन को वो एक्सप्लेन करेगा। लेट्स सपोज कि हमने लिया यहाँ पे, ये आपको दिख रहा है this is the ethene molecule, ठीक है ना, C H two double bond C H two इसको बोलते हैं। तो ये एक इथीन मॉलिक्यूल है, ये एक इथीन मॉलिक्यूल है, ये इथीन मॉलिक्यूल है। ऐसे प्लस करते करते आप देखोगे यहाँ पे बीच में प्लस दिख रहा होगा आपको। तो ये प्लस करते करते हम लोग बहुत बार प्लस करेंगे, डॉट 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 दिखा रहे हैं, मतलब लार्ज नंबर ऑफ हमने इथीन मॉलिक्यूल को एक के साथ एक, एक के साथ एक प्लस करते गए, करते गए। और यहाँ पे क्या हो रहा है कि जब इसको हम लोग ऐसा करेंगे और इसको रिएक्शन जब करवाएंगे तो ये जो इथीन मॉलिक्यूल है ये बहुत बड़ा एक लार्ज चेन जो है आपस में कनेक्टेड हो जाएंगे, क्योंकि जब ये आपस में जुड़ जाएंगे तो डबल बॉन्ड ब्रेक होकर सिंगल बॉन्ड हो जाएगा और इस तरह का स्ट्रक्चर फॉर्मेशन हो जाएगा। तो ये जो स्ट्रक्चर फॉर्म हुआ इसको हम लोग बोलेंगे पॉलीथिलीन या फिर पॉलीइथीन भी बोलते हैं। ये इथीन है, इथ-, इथीन बोल लो या फिर इथिलीन बोल लो, एक ही बात है दोस्तों। तो ये इथीन या फिर इथिलीन का मोनोमर है। तो वैसे ये बहुत सारे इथीन या फिर इथिलीन जब जुड़ जाएंगे आपस में तो क्या बना लेंगे, पॉलीथिलीन बना लेंगे। और यही पॉलीथिलीन है दोस्तों जो हम लोग इस्तेमाल करते हैं, थैली जिसको बोलते हैं ना हम लोग, पिछुई, मराठीमध्ये काय बोलतात त्याला, पिशवी म्हणतात, ठीक है। तो वो पिशवी जैसा होता है जिसको हम लोग सब्जी खरीदते हैं, जिसमें हम लोग सब्जी डाल के लेते हैं, तो वो पॉलीथीन जो है इसी से बनता है, समझ जाना। तो ये पूरे प्रोसेस को बोला जाता है पॉलीमराइजेशन रिएक्शन। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज़ आपको समझ में आ गया होगा। ओके, चलते हैं अगले टॉपिक की तरफ, जो कि पॉलीमर का ही पार्ट है, जो कि है हमारा last topic of this chapter, जिसका नाम है various polymers and their uses. तो यहाँ पे हम चर्चा करेंगे कि कौन कौन से टाइप के पॉलीमर्स होते हैं और उसके यूजेस क्या क्या है। तो सबसे पहले पॉलीथिलीन या फिर पॉलीथीन बोल लो, ठीक है। तो इसका इस्तेमाल होता है कैरी बैग्स बनाने के लिए, जैसे कि अभी अभी मैंने आपको बोला कि कैरी बैग जो थैली होता है या फिर स्पोर्ट्स वियर भी होते हैं कुछ कुछ, ठीक है, जो स्पोर्ट्स के टाइम पे हम पहनते हैं, तो वो बनाने के लिए पॉलीथिलीन का इस्तेमाल होता है। फिर अगला है पॉलीस्टायरीन। तो पॉलीस्टायरीन जो होता है वो थर्माकोल के आर्टिकल्स जो होते हैं ना, थर्माकोल से बने हुए, तो वो पॉलीस्टायरीन से बनते हैं। फिर एक होता है पॉलीविनाइल क्लोराइड, पीवीसी बोलते हैं। तो आपने एक चीज़ तो फेमस सुना होगा, पीवीसी पाइप्स जो होते हैं, प्लास्टिक के पाइप जो बोलते हैं, पीवीसी पाइप्स होते हैं जो हमारे घरों में इस्तेमाल होते हैं। फिर दरवाजे बनाने के लिए, डोर बनाने के लिए, मैट्स, ट्यूब्स बनाने के लिए और बैग्स जो हॉस्पिटल किट्स वगैरह होते हैं, ये सब भी बनाने के लिए पॉलीविनाइल क्लोराइड का इस्तेमाल किया जाता है, जो कि एक टाइप है पॉलीमर का। फिर अगला है पॉलीअक्राइलोनाइट्राइल। तो ये इस्तेमाल होता है ठंडी के कपड़े बनाने के लिए, विंटर क्लोथिंग जो होते हैं या फिर ब्लैंकेट्स जो होते हैं ना, जिसको हम लोग ओढ़ के रात में सोते हैं, ब्लैंकेट्स, तो ये पॉलीएक्रिलोनाइट्राइल से बनते हैं। फिर एक होता है टेफ्लॉन। तो टेफ्लॉन जो होता है नॉन स्टिक कुकवेयर, आपने देखा होगा कि नॉन स्टिक तवा वगैरह आपके घर में होंगे, कढ़ाई वगैरह होंगे, तो उसके ऊपर जो कोटिंग होता है ना वो टेफ्लॉन का होता है, तो इसका इस्तेमाल नॉन स्टिक कुकवेयर में होता है। And last but not the least, जिसका नाम है पॉलीप्रोपिलीन। तो पॉलीप्रोपिलीन का इस्तेमाल होता है इंजेक्शंस बनाने में, सीरिंज जिसको बोलते हैं ना, इंजेक्शन मारते हैं आपको, फर्नीचर्स बनाने में इसका इस्तेमाल होता है। ठीक है दोस्तों, तो यही था हमारा कुछ टॉपिक्स जिसमें हम लोग बोल सकते हैं कि ये हमारा पॉलीमर्स है और इसके बहुत सारे अलग-अलग टाइप के यूज़ है। इसके अलावा भी ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपको मिल जाएंगे, तो you can research and like आप कर सकते हो। तो दोस्तों इसी के साथ हमारा ये जो चैप्टर है ये होता है खत्म। एंड काफ़ी दिनों से हमारा चैप्टर चल रहा था, आज नौवां लेक्चर था, नाइन लेक्चर लग गए इस चैप्टर कंप्लीट कराने के लिए। तो आप देख सकते हो दोस्तों कि हमने कितना डिटेल में और डीप में जाके हर एक चीज़ आपको एक्सप्लेन किया। इसके पहले के तो हम लेक्चर्स बोर्ड पे भी पढ़ा चुके हैं, क्योंकि वो कुछ चीज़ें ऐसी थी जो बोर्ड पे पढ़ाना जरूरी था। और ये आज का आखिरी लेक्चर था टोटल थियोरेटिकल, दैट्स वाई हम वापस से स्क्रीन पे लेके आए। लेकिन ट्रस्ट मी आगे के भी जो पार्ट्स इंपॉर्टेंट रहेंगे और जो चीज़ को एक्सप्लेनेशन की ज़्यादा जरूरत होगी उसको हम लोग बोर्ड पर लेके आ जाएंगे। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ कि ये तरीका आपको हमारा पसंद आ रहा होगा। तो दोस्तों फाइनली हमारा ये चैप्टर ये होता है complete and will start the new chapter, fresh chapter जो भी होगा इसके बाद का हम लोग स्टार्ट करेंगे हमारे अगले lecture video में। तो thank you so much for watching this video and उम्मीद करता हूं हर एक चीज आपको क्लियर हो गया होगा इस चैप्टर में। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही, जल्द लेकर आ जाऊंगा आपके लिए अगले lecture video में। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा है दोस्तों प्लीज हमें कमेंट करके बताइएगा, अपनी राय और सजेशन जरूर से दीजिएगा दोस्तों। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया दोस्तों, यूजफुल लगा है तो प्लीज ये वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने सारे फ्रेंड्स लोग को फटाफट से शेयर कर देना। एंड अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, साथ में बेल आइकन को हिट कर देना दोस्तों, ताकि जब भी हम लोग कोई वीडियोस को अपलोड करेंगे आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.